अपने थ्योरी पे। देखिए तो डीजल इंजन क्या है? डीजल इंजन हमारा मेन पावर सोर्स है। मेन हमारा जो भी हमारा अल्टरनेटर होगा उसको ऑपरेट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, बता रखे हैं आपको, ठीक। देखिए this is the main power source, ये हमारा क्या है, मेन पावर सोर्स है फॉर द लोकोमोटिव। जो लोकोमोटिव है उसके लिए मेन पावर सोर्स जो है हमारा कौन है, डीजल इंजन ही है। अगर डीजल इंजन रहेगा ही नहीं तो डीजल इलेक्ट्रिक इंजन का कोई यूज नहीं रह जाएगा। ध्यान दीजिएगा, डीजल इलेक्ट्रिक इंजन का कोई यूज नहीं रह जाएगा, है ना। तो डीजल इंजन रहना बहुत जरूरी है, ठीक। तो ये हमारा मेन सोर्स हो गया। This engine is used as a power source for the alternator that produces the electrical energy to the drive of to locomotive. मैंने क्या बताया था, जो डीजल इंजन है उसी के मदद से आप अल्टरनेटर को ऑपरेट करा सकते हो। अगर डीजल इंजन रहेगा तभी अल्टरनेटर रोटेट करेगा और तभी अल्टरनेटर जो होता है क्या प्रोड्यूस करेगा, एसी पावर को प्रोड्यूस करेगा। और फिर आप उस एसी पावर को रेक्टिफायर के मदद से आप डीसी में कन्वर्ट करेंगे एंड then फिर आप मोटर जो आपका ऑपरेट हो रहा है उसमें आप सप्लाई दे करके आप पूरे ट्रेन में मूवमेंट ला सकते हैं। समझ में आई बात? हम्म, गुड। आगे देखिए, the engine rotates the drive shaft at up to एक हज़ार आरपीएम। जो ड्राइव होता है, इंजन जो होगा वो हज़ार आरपीएम तक रोटेट करेगा। लेकिन आप ये मत समझ के चल लेना कि हाँ हज़ार आरपीएम तक इंजन रोटेट करेगा तो ट्रैक भी जो व्हील होता है और Traction System का जो व्हील होता है वो भी हज़ार आरपीएम तक रोटेट करेगा। नहीं, इंजन रोटेट करेगा हज़ार आरपीएम तो ट्रैक जो अल्टरनेटर होगा ना उसका स्पीड हज़ार आरपीएम हो सकता है। समझ रहे हैं, क्लियर ना? हम्म, तो वो जो होता है कितना आरपीएम तक होगा, हज़ार आरपीएम तक। इसको आप नोट कर लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है इस चीज को, ठीक है। And this drives various items needed to power the to power the locomotive. और इसके मदद से आप और भी जहाँ ज़रूरत है, मान लीजिए जैसे एक्सिलरी, अ, अल्टरनेटर भी है, उससे में भी आप एसी प्रोड्यूस कर रहे थे। एसी प्रोड्यूस करने के बाद आप मान लीजिए कि जो भी आप, अ, एयर कंडीशनर यूज़ कर रहे थे एसी कोच में, या पेंट्री कार में आप रेफ्रिजरेटर यूज़ कर रहे हैं, या अदर लाइटिंग पर्पज़ के लिए जो भी आपका इस्तेमाल हो रहा है वहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कहने का मतलब जो होटल पावर है उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब आपका, अ, किसके मदद से प्रोड्यूस हो रहा था, तो सिर्फ और सिर्फ डीजल इंजन के मदद से प्रोड्यूस हो रहा था। चलिए यहाँ पे आप देख लीजिए, बेसिक चीज मैंने आपको बता दिया था कि मेन अल्टरनेटर जो होता है वह क्या होगा। मेन अल्टरनेटर का काम है कि एसी इलेक्ट्रिकल को पावर को प्रोड्यूस करना और जो ट्रेन का मूवमेंट है या ट्रेन में जो, अ, अ, मोटर लगा हुआ है उसमें सप्लाई को देना, ठीक है। इतना ही ध्यान रखिए। देख लीजिए आप, diesel engine drives the main alternator which provides the power to move the train. समझ में आ रही बात? डीजल इंजन के मदद से हमने क्या किया, मेन अल्टरनेटर को ऑपरेट कराया और वह मेन अल्टरनेटर जो है पावर प्रोड्यूस किया और उस पावर के मदद से हमारा जो ट्रैक्शन मोटर है वह ऑपरेट हुआ और फिर ट्रेन में मूवमेंट स्टार्ट हुआ। किसके कारण? तो मेन अल्टरनेटर के कारण। The alternator generates AC electricity. अभी मैंने बताया, बार बार बता रहा हूँ कि जो अल्टरनेटर है वह क्या प्रोड्यूस कर रहा है, एसी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहा है। अगर आप डीसी जनरेटर यूज करेंगे तो डीसी इलेक्ट्रिकल प्रोड्यूस करेगा, ठीक है ना।
Which is used to provide power for the traction motor mounted on the bogie, है ना, जो कि, अ, बोगी, वही, अ, बोगी बोलते हैं जो दो व्हील है, समझिएगा, ये आपका दो व्हील है और यह एक्सल के मदद से कनेक्ट है, और यहाँ पे एक और है ऐसा, ये है, तो ये कंप्लीट को हम लोग बोलते हैं बोगी, है ना। जो आप कोच है ना उसको आप लोग बोगी बोलते हैं, नहीं भैया वो नहीं होता है, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं बताऊं तो कहाँ मिलेगा भैया, देखो आप लोग जो है ना इसको, ये जो है ना इसको बोगी बोलते हैं, बट ये एक्चुअली में बोगी नहीं है, ये क्या है आपका, ये कोच है, ठीक है, ये क्या है आपका कोच है, समझ रहे बात को, ये क्या है कोच है, और इसके नीचे जो आपका व्हील्स लगा हुआ है ना, व्हील्स वो एक्सल दो दो का पेयर रहेगा, तो उसको हम लोग बोगी बोल रहे हैं, ठीक है, आगे बताएंगे बट ठीक है, आएगा ना जब आपका आगे टर्म तो मैं आगे वहां पे भी आपको बताऊंगा। अब आते हैं हम लोग एक्सिलरी लोकोमोटिव पे, ठीक है। अभी हमने देखा था मेन अल्टरनेटर, अभी आते हैं एक्सिलरी लोकोमोटिव पे, ठीक ना। हम्म, देखिए अब हम बात करते हैं किसका, एक्सिलरी लोकोमोटिव। एक्सिलरी लोकोमोटिव यहाँ पे आप अगर लिखना चाहें तो आप अल्टरनेटर लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, क्योंकि आपके, अ, जो ब्लॉक डायग्राम है उसमें भी आपका अल्टरनेटर ही लिखा हुआ है, राइट। देखिए locomotive use to operate passenger trains are equipped with an auxiliary alternator. वैसा पैसेंजर ट्रेन, पैसेंजर ट्रेन का मतलब जो धुक धुक करके धीरे धीरे चलता है हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, या छोटे स्टेशन के लिए चलता है हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, जैसे जिसमें स्लीपर लगा हुआ है, एसी कोच लगा हुआ है, उन सब की बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है, समझ रहे बात को, सबकी बात कर रहा हूँ। तो वैसे अल्टरनेटर के लिए हम लोग यूज, उन सारे कोचेस के लिए या वैसे पैसेंजर ट्रेन के लिए उसमें हम लोग alternate auxiliary sorry auxiliary alternator का इस्तेमाल करते हैं, जो कि होटल पावर को प्रोड्यूस, अ, देने में या सप्लाई करने में मदद करता है। This provides AC power for lighting, heating, ठीक है, एयर कंडीशनिंग। हीटिंग कहाँ पे, जो ओवन वगैरह यूज करते होंगे पेंट्री कार में, है ना, air conditioning, AC, dining, uh, facilities, जहाँ पे खाना वाना के लिए लाइटिंग आप यूज करते होंगे वहाँ की बात करें, ETC, on the train, on the train कहिए या इन the train कर लीजिएगा, अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो उसको हम बोल रहे हैं, जिसको कि आप होटल पावर बोलते हैं। The output is transmitted along the train through an auxiliary power line, it is known as hotel power. देखो अब मान लो एसी पावर ही होगा तो आप कैसे भेजोगे, coach to coach, coach to coach जाएगा, वहां पे आप केबल वगैरह रखोगे, केबल से कनेक्ट करके आप भेजोगे, इसी प्रकार से कर सकते हो ना, है ना। तो वो कनेक्ट किया हुआ रहता है और उस तरह से आप उसको क्या कर सकते हैं, भेज सकते हैं। समझ में आ रही बात? चलिए अगले, अगला हम देखते हैं।
देखिए नहीं भी लिख पा रहे हैं परेशान मत होइएगा, पीडीएफ आपको मिल जाएगा आपके ग्रुप में, राइट। हम्म, अब देखो इलेक्ट्रिक कंट्रोल्स की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल जो कंट्रोल पूरा का पूरा करेगा, के, केबिन जो होता है वहाँ पे रखा रहता है एक कंप्यूटर टाइप से, सारा चीज़ वहाँ से आप डेटा को रिसीव कर सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं। These are usually collected in a control cubicle, cubicle जो होता है वो आपका के, केबिन है वहाँ पे ही रहता है, ठीक है। Cubicle near the cab for easy access, आसानी से हर चीज़ को आप एक्सेस कर सकते हैं इसके मदद से। So the control wheel usually includes a maintenance management system, जो भी मेंटेनेंस का रिक्वायरमेंट होगा वहाँ से भी आप आइडेंटिफाई करके पता करके आप यहाँ पे कर सकते हैं। Of some sort which can be used to download data, जो भी डेटा वगैरह होगा रिगार्डिंग that सब उसी कंप्यूटर में रहेगा और इसी इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल की मदद से वहाँ पे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं टू ए पोर्टेबल और हैंड हेल्ड कंप्यूटर, ठीक है। कंप्यूटर लगा रहता है, हैंड हेल्ड कहिए मतलब कि लैपटॉप टाइप से ऐसा है जो कि आराम से एक जगह से दूसरे जगह तक आप मूव करा सकते हैं। उन सब के मदद से आप इलेक्ट्रो कंट्रोल का, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला हम देखते हैं, देखिएगा मोटर ब्लोअर। बोले थे मोटर ब्लोअर होता है, ठीक है। मोटर ब्लोअर नीचे में आपको दिखाए थे डायग्राम में, मोटर ब्लोअर देखिएगा एक बार, ठीक है। आपको लग रहा होगा कि ऐसे ना, तो वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, या जहां पे हमने एक्सप्लेन किया था ना उस चीज़ को, डायग्राम जो बनाइएगा ना ब्लॉक डायग्राम, उस चीज़ को समझिएगा, वहां से आपको काफ़ी क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। तो मोटर ब्लोअर क्या होता है? मोटर ब्लोअर प्रोवाइड्स एयर, बोले थे हवा देता है, है ना, which is blown over the alternator traction motor to keep them, to keep them cool during heavy load. बोले थे जो मोटर ब्लोअर होता है वो क्या करेगा, हवा प्रोड्यूस, हवा मतलब पैदा करता है समझ लो, हवा निकालता है ऐसा समझ लो, और वह हवा जो है अप्लाई करते हैं कहाँ पे, अल्टरनेटर पे, या फिर जो ट्रैक्शन मोटर होता है वहाँ पे, ताकि जब कभी हैवी लोड होता है या फिर जब अधिक हीटिंग वगैरह होगा तो उस हवा के मदद से, जिसको कि एयर कूलिंग आप कह सकते हो एक तरह से, हवा के मदद से वह टेम्परेचर को बढ़ने नहीं देगा, या जो आपका रहेगा अल्टरनेटर या फिर मोटर ट्रैक्शन मोटर हुआ कंट्रोल में रहेगा, कहिए कि अधिक टेम्परेचर उसका नहीं होगा, क्योंकि टेम्परेचर अधिक होगा तो उसके कारण से फिर आपका वाइंडिंग वगैरह में दिक्कत होने लगेगा, मतलब फॉल्ट होने का पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगा। इंसुलेशन जो होता है आप जानते हैं, टेम्परेचर बढ़ने से इंसुलेशन का रेसिस्टेंस क्या होगा, घटना स्टार्ट हो जाएगा, फिर उसकी वजह से मोटर और अल्टरनेटर दोनों डैमेज हो सकता है। तो उन सब चीज़ों से बचने के लिए भी मतलब सीधा सीधा कहा जाए तो <coughs> अल्टरनेटर और मोटर को कूलिंग प्रोवाइड करने के लिए हम मोटर ब्लोअर का इस्तेमाल कर रहे हैं। क्लियर। अगला है आपका एयर इनटेक। <coughs> एयर इनटेक, अब मान लीजिए ट्रेन रनिंग कंडीशन में होगी तो हवा भी आएगा, ठीक है, हवा आएगा, और जब हवा आएगा मान लो, समझ रहे बात को, तो उसमें डस्ट भी आएगा, और जब डस्ट आएगा तो वह डस्ट जो अगर अंदर आता है तो वह सब क्या होगा, पूरे इंजन में फिर परेशानी या फॉल्ट क्रिएट करने के लिए जिम्मेवार हो जाएगा। तो हमें ऐसा करते हैं कि एयर इनटेक में हम लोग फिल्टर वगैरह लगा देते हैं कि जो भी डस्ट वगैरह वो बाहर ही रह जाता है और हवा वहाँ से अंदर हो जाता है। एक तरह से कह लो छन्नी होता है, है ना, डस्ट को छानने के लिए यूज़ किया जाता है।
Air intake, the air from cooling the air air for cooling the locomotive motor is drawn in from outside the locomotive. बाहर से हवा अंदर आता है मोटर को कूल करने के लिए, ठीक है ना, मोटर को कूल करने के लिए। It has to be filtered to remove the dust and other impurities. जो अदर इंप्योरिटीज या डस्ट होगा या जो भी होगा उसमें अदर पार्टिकल होगा, उस सबको फिल्टर किया जाता है, है ना। And its flow regulated by temperature both inside and outside the locomotive. इसका फ्लो जो है उसको रेगुलेट करा, मतलब उसके एयर को फ्लो को, नॉर्मल एयर भी अंदर जो आ रहा है उसके फ्लो, फ्लो को भी कंट्रोल कराया जाता है। कहाँ पे, तो जो लोकोमोटिव में अंदर है या बाहर जो भी रहेगा उन सबको टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए, ताकि अधिक टेम्परेचर नहीं हो सके। हालांकि टेम्परेचर तो ऐसे भी बहुत होता है भैया, कभी इंजन में जाके देखिएगा भट्ठी होता है वो, ठीक ना। चलिए अगला देखते हैं हम लोग रेक्टिफायर या फिर इन्वर्टर। <clears throat> देखिए रेक्टिफायर या इन्वर्टर जो होता है वह क्या होता है कि आपका एसी और डीसी को, मतलब जो एसी पावर होता है उसको क्या करेगा, या डीसी पावर में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। रेक्टिफायर जो होता है वह क्या करेगा, जो भी एसी पावर प्रोड्यूस हो रहा था अल्टरनेटर की मदद से, उसको हम लोग क्या कर रहे थे, डीसी पावर में कंट्रोल कन्वर्ट कर दे रहे थे, और फिर उस डीसी पावर को हम लोग फिल्टरिंग सर्किट पे भेज रहे थे कि जो भी पल्सेशन वगैरह होगा उसको फिल्टर करेगा, और फिर हम ट्रैक्शन मोटर पे उसको दे सकते हैं ताकि ट्रैक्शन मोटर ऑपरेट करेगा। क्लियर है? सेम चीज यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, ध्यान देना। <coughs> To convert the AC output from the main alternator to DC rectifier are used. AC को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, रेक्टिफायर का यूज कर रहे हैं। अलग-अलग प्रकार के रेक्टिफायर यूज होते हैं, मरकरी आर्क रेक्टिफायर यूज होता है, पावर कन्वर्टर यूज होता है, है ना, रोटरी कन्वर्टर, रोटरी कन्वर्टर या रोटरी रेक्टिफायर कर सकते हैं, वह भी इस्तेमाल होता है, are used. If the motor are DC then output from the rectifier used directly. अगर आप डीसी मोटर यूज कर रहे हैं तो डायरेक्टली जो रेक्टिफायर का आउटपुट होगा उसे आप यूज कर लीजिए, मतलब बीच में फिल्टर सर्किट तो रहना ही है रहना, ठीक है। If the motor are AC, अगर मोटर एसी है, जैसे कि एसी सीरीज मोटर आप यूज करोगे, तो फिर उस रेक्टिफायर को आप जो आउटपुट होगा रेक्टिफायर का, माने कि जो डीसी आउटपुट आपको मिला है उसको आप कन्वर्ट करोगे किस चीज में भाई, तो एसी में कन्वर्ट करोगे, तो फिर उसके लिए आपको इन्वर्टर की जरूरत पड़ेगी, समझ रहे हैं। तो अगर मान लीजिए मोटर आप AC, AC series motor use कर रहे हैं, तो फिर आप कह लीजिए कि ए, फिर से आपको डीसी को एसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, and then DC output from the rectifier is connected, uh, to a three phase AC for traction motor. अब देखिए थ्री फेज भी यूज होगा तो आप उसको कन्वर्ट करके यूज कर सकते हैं, थ्री फेज बना लीजिए, स्कॉट कनेक्शन ट्रांसफार्मर होता है, थ्री फेज को टू फेज में, टू फेज को थ्री फेज में करने के लिए, ठीक है, ध्यान से रखिएगा इन सब चीज़ों को, ठीक है। तो वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल करके यूज कर सकते हैं, ठीक। चलिए अगला हम बढ़ते हैं बैटरीज। बैटरी के बारे में हमने क्या बताया था कि बैटरी जो होता है अल्टरनेटर को ऑपरेट करने के लिए भी यूज किया जाता है। अगर अल्टरनेटर मान लेते हैं ऑफ हो जाता है तो उस सिचुएशन में भी आप बैटरी के इस्तेमाल कर का इस्तेमाल करके आप पावर को प्रोवाइड करा सकते हैं जहां पे कि रिक्वायरमेंट है। The diesel engine needs a battery to start it and provide electrical power for light and controls when engine is switched off and alternator is not running. सही है। अल्टरनेटर को ऑपरेट कराने के लिए भी मैंने बोला था एक्साइटर की आवश्यकता होती है, तो वहां पे भी आप डीसी से जो बैटरी है उससे पावर दे सकते हैं। पहला तो ये हो गया। दूसरा कि अगर मान लीजिए अल्टरनेटर बंद है, जो एक्सिलरी अल्टरनेटर है वह बंद है, तो फिर हम लाइटिंग वगैरह हो गया या फिर और जो पावर जहाँ पे पावर का रिक्वायरमेंट होगा, हम दोनों की बात कर रहे हैं, या कंट्रोल इंजन को जब स्विच ऑफ रहेगा, जो एक्सिलरी अल्टरनेटर है वो स्विच ऑफ रहेगा, तब भी आप इसके मदद से लाइट वगैरह प्रोवाइड करा सकते हैं। समझ में आ रही बात? हाँ, चलिए अगला है आपका देखो ट्रैक्शन मोटर। अब ट्रैक्शन मोटर भी अलग-अलग प्रकार के हैं, ध्यान रखिएगा। ट्रैक्शन मोटर जनरली हमारा क्या होता है, व्हील को, जो ट्रेन का व्हील होता है उसमें रोटेशन प्रोड्यूस करने के लिए हम लोग यूज करते हैं, क्लियर। और ट्रैक्शन मोटर अलग-अलग होता है, जैसे डीसी सीरीज मोटर यूज कर सकते हैं, एसी सीरीज मोटर यूज कर सकते हैं, three phase induction motor use कर सकते हैं, ठीक ना। और भी आगे है बताएंगे आपके उसके बारे में। ट्रैक मोटर करके एक यूनिट ही है, ठीक। ट्रैक्शन मोटर में आप देख लीजिए, traction motor are provided on the axles to give the final drive. उसको रोटेट कराने के लिए, फाइनली उसको रोटेट कराने के लिए, ड्राइव करने के लिए हम लोग ट्रैक्शन मोटर का इस्तेमाल करते हैं। DC series motor, three phase induction motor, single phase AC series motor is used. यहाँ पे आर कर लीजिएगा, not is होगा, ठीक है। ये सभी मोटर आपका इस्तेमाल किया जाता है कहाँ पे, तो as a traction motor in electric traction system. Clear. चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला है आपका पिनियन एंड गियर। देखो पिनियन एंड गियर कहाँ यूज किए थे, याद करो, मोटर और व्हील के बीच में हम लोग किए थे क्या, पिनियन एंड गियर का इस्तेमाल किए थे, ठीक है, बताए थे थ्री is to one और four is to one gear का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। अब इसमें देख लो, जल्दी से कर लो इसको। The traction motor drives the axle through a reduction gear of a range between three is to one freight, मतलब जो मालगाड़ी होता है, गुड्स ट्रेन है, उसमें हम three is to one gear का इस्तेमाल करते हैं and four is to one passenger train के लिए करते हैं, जिसमें कि आप स्लीपर वगैरह होता है या एसी कोच वगैरह होता है, उसमें हम four is to one gear का इस्तेमाल करते हैं। ध्यान रखिएगा ऑब्जेक्ट। देखिए अब हम लोग देखते हैं फ्यूल टैंक के बारे में कि जो डीजल इलेक्ट्रिक इंजन होता है उसमें फ्यूल टैंक क्या होता है और उसमें क्या मतलब उसका क्या काम होता है। तो आप जैसे ट्रक वगैरह देखते होंगे जब कभी, तो उसमें आप देखते होंगे नीचे में आपका लिखा हुआ रहता है टंकी, है ना, जिसमें कि फ्यूल मतलब डीजल रहता है। तो ये जो डीजल इलेक्ट्रिक ड्राइव है इसमें भी हमारा डीजल जो है स्टोर्ड किया जाता है, ठीक है, जो कि ऑलरेडी आप देखते होंगे जो ट्रेन होता है उसके बॉटम में कहीं पे आपको डीजल टैंक स्टोर किया हुआ आ, मतलब बना हुआ मिलेगा, ठीक है। देखिए जिसमें कि मैं आपको दिखा देता हूँ, have look here, हाँ इसी में देख सकते हैं आप, आपको यहाँ पे दिख जाएगा।
यहाँ देखिए है ना बना हुआ फ्यूल टैंक यहाँ पे जो लिखा हुआ है। तो फ्यूल टैंक देखिए कि वहाँ पे सिर्फ फ्यूल टैंक नहीं रहेगा, उसके अलावे आप कह सकते हो कि फ्यूल टैंक के साथ साथ में एयर रिजर्वायर का भी टैंक रहता है। अलोंग विथ that एक और छोटा सा टैंक बनाया जाता है जो कि लुब्रिकेशन स्टोर करने के लिए होता है, ठीक है। तो ये जो फ्यूल टैंक है इसमें हमारा डीजल जो है स्टोर किया जाता है, जमा किया जाता है। करीब करीब अगर बात कीजिएगा, मैं दोनों की बात कर रहा हूँ, यूके और यूएस दोनों का मतलब देखेंगे उसका जो रहता है एक्ट कह लीजिए या उसके हिसाब से जो रेलवे बनाया जाता है, तो उस दोनों के हिसाब से कहिएगा तो दोनों का जो है लगभग लगभग मैं बात कर रहा हूँ, एग्जैक्ट फिगर की बात नहीं कर रहा हूँ, करीब आप 2000 से 5000 गैलन के बीच में डीजल का स्टोरेज रहता है। इतना बड़ा टैंक रहता है कि 2000 से 5000 गैलन डीजल को स्टोर किया जा सकता है। फिर बात करते हैं हम एयर रिजर्वायर भी होता है। इसके अलावे देखिए पानी को भी स्टोर करने के लिए वहाँ पे टैंक बनाया जाता है। पानी जो होता है कूलिंग के लिए यहाँ पे यूज किया जाता है। जो रेडिएटर होता है ना, इसमें भी यूज किया जाता है रेडिएटर, तो उसमें वाटर डाला जाता है फॉर कूलिंग पर्पस, ठीक है। तो पानी भी करीब करीब आप मान के चलिए 300 गैलन के आसपास पानी का स्टोरेज होता है। उसके बाद आप लुब्रिकेशन की बात करेंगे तो करीब करीब 250 गैलन गैलन आपका लुब्रिकेशन स्टोर किया जाता है। जैसे अब अल्टरनेटर हो गया और वह सब में जो रोटेशन होगा या जो मोटर वगैरह रोटेट करते रहता है तो उसमें भी लुब्रिकेशन की आवश्यकता होती है, नहीं तो फ्रिक्शन के वजह से हीटिंग होगा या वियर एंड टीयर होगा और फाइनली हो सकता है कि जो मोटर हो या अल्टरनेटर हो वह डैमेज हो जाए, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा इन सब चीज़ों का, ठीक। तो चलिए आगे देख लेते हैं हम लोग, इसके बारे में भी लिख लें फ्यूल टैंक के बारे में। आ जाइए वापस फ्यूल टैंक पे आप लोग। देखिए तो फ्यूल टैंक हमारा क्या होता है, इस चीज़ को आप देख लीजिए, ठीक है। Fuel tank, diesel is stored in the fuel tank at the bottom of a diesel engine. Diesel engine के बॉटम में एक मतलब बॉटम पे आप कह लीजिए कि फ्यूल टैंक बनाया जाता है जिसमें कि डीजल इंजन डीजल को स्टोर्ड किया जाता है, ठीक है ना। अगला है आपका एयर रिजर्वायर। एयर रिजर्वायर देखिए रहता है जिसमें कि कंप्रेस्ड एयर को स्टोर किया जाता है। एयर कंप्रेसर भी रहता है जो कि एयर को कंप्रेस करने में काम आता है और फिर उस कंप्रेस्ड एयर को आ, क्या किया जाता है, एयर रिजर्वायर में स्टोर किया जाता है। बोलिएगा एयर रिजर्वायर कहाँ रहता है, तो ऑलरेडी आपने देखा फ्यूल टैंक के पास में ही एयर रिजर्वायर स्टोरेज कह लीजिए वो रहता है, या एयर रिजर्वायर इटसेल्फ एक स्टोरेज ही है। जैसे कि आपने पढ़ा होगा हाइड्रो पावर प्लांट में रिजर्वायर जो कि वाटर को स्टोर करने में आ, काम आता था, यहाँ पे है एयर रिजर्वायर। तो ये क्या होता है कि कंप्रेस्ड एयर को स्टोर करने में काम आएगा, ठीक है ना। तो ये कंप्रेस्ड एयर जो होता है वो किस काम का है, तो यह कंप्रेस्ड एयर देखिए ब्रेकिंग के टाइम में आपका इस्तेमाल किया जाता है। ये आपका इलेक्ट्रिक इंजन जब पढ़ेंगे ना, डायरेक्ट इलेक्ट्रिक इंजन जिसको बोलते हैं, तो उसमें भी आपका ये रहेगा। एंड uh, बात करें डीजल इलेक्ट्रिक इंजन की बात करें तो उसमें भी हमारा है जो कि ब्रेकिंग के टाइम में आपका यह क्या होगा, काम आएगा, ठीक है ना।
अच्छा, ब्रेकिंग के अलावा आप कह लीजिए कि कूलिंग के लिए भी यह काम आता है, ठीक है। देख लेते हैं इसमें हम लोग क्या है, देखो कि air reservoir these are mounted next to fuel tank under the floor of the locomotive. मैंने क्या बोला, जो लोकोमोटिव होता है उसके नीचे में ही इसके लिए एक टैंक बनाया जाता है जिसमें कि एयर को कंप्रेस्ड करके स्टोर किया जाता है, है ना, जो रिजर्वायर या रिजर्व किया जाता है, ऐसा भी समझ सकते हैं, ठीक। अगला हम देखते हैं, हाँ ये भी आप देख लीजिए, एयर रिजर्वायर कंटेनिंग, क्या कंटेन कर रहा है ये देखिए, मैं आपको बताया था compressed air. Air reservoir containing compressed air at a high pressure are required for the train braking, है ना। क्यों यूज किया जाता है, तो ट्रेन ब्रेकिंग में आपका यूज किया जाता है। कुछ यही बताया था मैंने, जो एयर कंप्रेस्ड एयर है वह ट्रेन को रोकने के लिए ऐसा कर सकते हैं, या ब्रेकिंग अप्लाई करने में भी इस्तेमाल इस डीजल इलेक्ट्रिक इंजन में करते हैं, ठीक। अगला है आपका कौन सा, तो एयर कंप्रेसर। एयर कंप्रेसर क्या होगा, एयर को कंप्रेस करने के लिए या कंप्रेस्ड करने के लिए हम लोग एयर कंप्रेसर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। So it is required to provide a constant supply of a compressed air for the locomotive and the train brakes, ठीक। जो लोकोमोटिव है उसको भी आप कह लीजिए कि कंप्रेस्ड एयर प्रोवाइड करने के लिए यूज करते हैं, और फिर ब्रेकिंग में जो हमारा कंप्रेस्ड एयर का रिक्वायरमेंट होता है उस रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए भी हम किसका इस्तेमाल करते हैं, तो एयर कंप्रेसर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। एयर कंप्रेसर भी एक प्रकार का आपका कह लीजिए कि इलेक्ट्रिकल टू मैकेनिकल कन्वर्जन वाला ही डिवाइस है, जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अगला बात करते हैं हम लोग शाफ्ट का, ठीक है, ड्राइव शाफ्ट। अब देखिए ड्राइव शाफ्ट क्या होता है, ड्राइव शाफ्ट आप देखे होंगे जब भी जो डीजल इंजन है, डीजल इंजन आप देख सकते हैं अगर आपको देखना हो तो, ठीक है, जो डीजल इंजन है, डीजल इंजन हो गया, चाहे आप बात कर लीजिए एक्सिलरी अल्टरनेटर हो गया या फिर मेन अल्टरनेटर हो गया, ये सब आपका क्या होता है, कनेक्ट किया हुआ रहता है, है ना। जैसे कि आप इसी में देख रहे थे, देख लीजिए यहाँ देखिए ये हमारा ड्राइव शाफ्ट है, यहाँ देखिए ये डीजल इंजन इस मेन अल्टरनेटर से भी कनेक्ट है, ऑक्सिलरी अल्टरनेटर से भी कनेक्ट है, फिर यहाँ पे गियर बॉक्स है, फिर आप देखिए एयर कंप्रेसर, मैंने क्या बोला मैकेनिकल टू इलेक्ट्रिकल ड्राइव है, एयर कंप्रेसर भी एयर को कंप्रेस करने में यूज किया जाता है, तो एयर कंप्रेसर भी आपका कनेक्ट किया हुआ है, रेडिएटर फैन भी कनेक्ट किया हुआ है। ये जैसा ये रोटेशन है इसी के साथ साथ ये सभी क्या होगा, रोटेट करना स्टार्ट कर देगा, है ना। तो इसमें आपका यूज किया जाता है। चलिए आ जाइए वापस, ड्राइव शाफ्ट है ना, ये रहा। देखिए ड्राइव शाफ्ट में क्या बोले, main output from the diesel engine. Diesel engine का जो मेन आउटपुट है उसको हम लोग क्या करते हैं, कनेक्ट कर देते हैं, किसके मदद से, तो ड्राइव मतलब ड्राइव शाफ्ट के मदद से। क्यों, तो ट्रांसमिशन के लिए, पावर को ट्रांसमिट करने के लिए ऐसा कह सकते हैं। तो main output from the diesel engine is transmitted by the drive shaft to the alternator at one end And the radiator fans and compressor at the other end. आपने देखा होगा एक एंड पे आपका कंप्रेसर लगा हुआ है या रेडिएटर लगा हुआ है, उस साइड में हमने कनेक्ट कर दिया है और दूसरे एंड में हमारा जो अल्टरनेटर है, चाहे वह मेन अल्टरनेटर हो चाहे वह एक्सिलरी अल्टरनेटर हो, उसको हमने क्या किया है, कनेक्ट कर दिया है with the help of a shaft. Clear है यहाँ तक। अगला हम लोग देखते हैं सैंड बॉक्स। ठीक है, सैंड बॉक्स की बात अगर करा जाए देखिए तो सैंड बॉक्स हमारा क्यों अप्लाई किया जाता है। देखिए कभी कभार अभी आप देखते होंगे कि जो व्हील होता है, ट्रेन का व्हील है, उसके बीच में और जो ट्रैक बिछा हुआ है बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है। ठीक है, मतलब बहुत कम फ्रिक्शन हो जाता है, एडहेशन कह सकते हैं कि बहुत कम हो जाता है। तो उस एडहेशन को बढ़ाने के लिए या फ्रिक्शन जो होता है उसमें थोड़ा सा कह लीजिए फ्रिक्शन बढ़ाने के लिए हम लोग सैंड का इस्तेमाल करते हैं। मतलब ऐसा समझ लीजिए कि एक बॉक्स रहता है जिसमें कि बालू को स्टोर किया जाता है और वह बालू जब रिक्वायर्ड होता है तब हम ट्रैक के ऊपर में अप्लाई करते हैं। देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कैसा होता है सैंड बॉक्स। यहाँ देखो आप, अगर दिख रहा हो तो देखो यहाँ पे, अगर आपको विजुअल होगा तो देखो यहाँ पे कि इधर है हमारा कुछ सैंड बॉक्स होगा। ठीक है, यहाँ पे हमारा सैंड जो है, बालू जो है स्टोर किया जाता है। जब भी जरूरत होगा तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ से बालू जो है गिराया जाता है ट्रैक के ऊपर में, ताकि इसके ऊपर जब हमारा ट्रेन और पटरी जो होता है, जिसको क्या बोलते हो, पटरी और व्हील के बीच में जो है थोड़ा हमारा फ्रिक्शन बढ़ जाए या फिर एडहेशन कह सकते हैं बढ़ जाए। ठीक है, तो ये हमारा क्या कहलाता है, सैंड बॉक्स। समझ में आ रही बात? तो ये हमारा क्यों रहता है, तो एडहेशन को बढ़ाने के लिए। ठीक, चलिए देख लीजिए इसको भी आप। तो सैंड बॉक्स का काम क्या हो गया, लोकोमोटिव ऑलवेज कैरी सैंड, हमेशा लोकोमोटिव में आपको सैंड रहता ही रहता है। Carry sand to assist adhesion in the bad rail condition. जब बुरे कह लीजिए सिचुएशन होता है या बहुत बुरा स्थिति कह लीजिए ट्रैक के साथ रहता है या बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है, तो उसमें एडहेशन को बढ़ाने के लिए या फिर आप कह सकते हैं कि फ्रिक्शन को थोड़ा बढ़ाने के लिए हम लोग सैंड का इस्तेमाल करते हैं। अगला है आपका रेडिएटर या फिर आप कह लीजिए रेडिएटर फैन। देखिए आपने जब कार आ, मतलब कार के बारे में आप थोड़ा बहुत अगर जानकारी रखते हो तो उसमें भी आप देखे होंगे कि एक रेडिएटर रहता है जिसमें कि आपको पानी डाला जाता है फॉर कूलिंग पर्पस, है ना। तो उसी में आपका रेडिएटर और रेडिएटर रेडिएटर फैन जो होता है दोनों होता है। तो जो इंजन होता है उसमें भी रेडिएटर और रेडिएटर फैन दोनों लगा होता है। ठीक है, आप कभी देखे होंगे इंजन जो है, इंजन के ऊपर में आप देखेंगे, देखो यहाँ पे आपको दिखाया गया है, ये देखो ये हमारा सब क्या है, रेडिएटर फैन है आपका। ठीक है, इसी में हमारा इसके नीचे कह लो कि रेडिएटर लगा होगा जिसमें कि वाटर अप्लाई किया जाता है कूलिंग करने के लिए, कि जो मोटर वगैरह होगा वह अभी एटलीस्ट मतलब ठंडा रहे। अब ऐसा नहीं समझ लेना कि मोटर में हम पानी डालते हैं, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो ये रेडिएटर भी हमारा कूलिंग पर्पस के लिए ही यूज किया जाता है।
चलो देखते हैं इसमें, यहाँ पे देखिए the radiator works as the same. हमने क्या बोला, जैसा आपने कार में या फिर ट्रक वगैरह में हैवी लोड के लिए जो सवारी आप यूज करते हैं उसमें भी आपका रेडिएटर यूज किया जाता है, तो सेम यहाँ पे भी होता है। So the radiator works the as the same way as in automobile. जैसा ऑटोमोबाइल में रेडिएटर का काम है वही काम जो है यहाँ पे आपका कह सकते हैं कि इंजन में भी रेडिएटर, अ, करता है, ठीक है, same work. Water is distributed around the engine block to keep the, uh, temperature low for the engine, है ना। इंजन का टेम्परेचर जब कंटिन्यूअसली रनिंग में रहेगा तो इंजन का टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो इसके लिए आप कह सकते हैं कि जो, अ, टेम्परेचर होगा उसको कम करने के लिए या उसको लो रखने के लिए हम रेडिएटर का इस्तेमाल करते हैं और इंजन के चारों साइड में आप कह लीजिए कि वाटर को हम डिस्ट्रीब्यूट करते रहते हैं, याद कीजिए। और ये वाटर जो होता है आपका फ्यूल टैंक के पास में ही आपका स्टोर किया जाता है। करीब करीब आप ऐसा मान के चलो 300 गैलन के आसपास में वाटर को स्टो-, स्टोर किया जाता है और वही वाटर जो है कहाँ पे दिया जाता है, रेडिएटर में, ताकि उसके इंजन के चारों ओर वाटर जो हो रहे, मतलब पानी जो है बना रहे और इंजन जो है अधिक गर्म या अधिक टेम्परेचर इंजन का नहीं हो पाए, ठीक। The water is cooled by passing it through a radiator blown by a fan driven by a diesel engine. अभी बोलो कि, अ, कैसे मतलब कहो कि कंटिन्यूअसली वाटर अप्लाई किया जाता है, तो यहाँ पे भी डीजल इंजन के लिए ही कह लीजिए, या फिर आप कह लीजिए कि रेडिएटर फैन का इस्तेमाल करते हैं जो कि कंटिन्यूअसली वाटर को उसमें अप्लाई करते रहता है। क्लियर ना? चलो आगे बढ़ते हैं। देखो, देखो ये सब मेन पॉइंट है, मैं आपको बता दिया है, मैंने बताया है ऑलरेडी, ऐसा नहीं कि नहीं बताया है, और इसको आप समझ लीजिए। देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मैं बता रहा हूँ, देखो ये हमारा कंप्रेसर हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, एयर कंप्रेसर हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा व्हील है, सैंड बॉक्स की जो बात कर रहे थे, यहाँ पे हमारा कुछ हॉपर टाइप से लगा हुआ है और इस डायरेक्शन में कुछ हमारा ट्रेन, अ, व्हील जो है रोटेट करेगा और कुछ यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ से कुछ हमारा क्या है, बालू को गिराया जाता है या डाला जाता है ताकि एडहेशन जो है और थोड़ा इम्प्रूव हो जाए। ये हमारा क्या बताए थे आपको, ये रेडिएटर फैन है और यहाँ पे आपका रेडिएटर लगा हुआ रहता है जो कि कूलिंग पर्पस के लिए काम होता है। यहाँ पे मैंने गियर की बात की थी, यहाँ पे देखो ये हमारा क्या है, इंजन है, मतलब इंजन इन द सेंस कि कह लीजिए कि आपका जो मोटर आप कह लीजिए, है ना, ये हमारा क्या है, मोटर है। और यहाँ पे आप देखिए कुछ इस प्रकार का गियर लगा हुआ है। अब सेम ऐसा ही गियर आप देखो यहाँ पे भी देखोगे तो थ्री इज टू वन या four is to one gear का हम लोग इस्तेमाल करते हैं, आ, आ, मतलब डीजल इलेक्ट्रिक इंजन में, ठीक है। और ये हमारा क्या है, व्हील है, ये व्हील है और यहाँ पे हमारा ये एक्सल है, इसी एक्सल पे ये मोटर क्या होगा, प्लेस्ड किया हुआ रहेगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ये देखिए ये हमारा क्या है, अल्टरनेटर है और यहाँ पर ये देखिए शाफ्ट की मदद से यहाँ भी कनेक्ट किया हुआ है। ये हमारा क्या हो गया, आ, व्हील हो गया, ठीक, व्हील। और यहाँ पे आपका गियर बॉक्स यूनिट भी है, कुछ इस तरह से भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी कनेक्ट है। बाकी आप यहाँ पे मैंने आपको बताया था ये आपका सैंड बॉक्स यहाँ पे रहता है जो कि बालू आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। क्लियर है ना? तो होप सो आपको ये पता चल रहा होगा।
ठीक है, अगला देखते हैं हम लोग इसका। अब नॉर्मल मैं एक समराइज करके वर्किंग लिख दिया हूं, उस चीज को भी आप नोट कर लीजिएगा कि कैसे वर्क करता है। बहुत ब्रीफ छोटे में मैंने इसको ऐड किया है। It consist diesel engine alternator set, ठीक ना, डीजी सेट बोलते हो, डीजल इंजन मतलब, आ, मतलब जनरेटर, डीजी सेट बोलते हो उसको, जिसको डीजल जनरेटर सेट कह सकते हैं आप, ठीक है, या इंजन अल्टरनेटर सेट भी होता है। उसके बाद आप देखते हो the diesel engine drives the alternator, जो डीजल इंजन होता है वो अल्टरनेटर को क्या करता है, ड्राइव करता है, ठीक है, मतलब उसको रोटेट करेगा। The electrical output of alternator is fed to traction motor, जो इलेक्ट्रिकल आउटपुट होता है अल्टरनेटर का वो कहाँ पे फेड किया जाता है, वो कहाँ पे भेजा जाता है, तो अल्ट, आ, मतलब जो मोटर ट्रैक्शन मोटर होता है वहाँ पे भेजा जाता है through a controlled rectifier. Rectifier क्यों? क्योंकि अल्टरनेटर हमें क्या करेगा, एसी प्रोड्यूस करके देगा और उस एसी को हम लोग क्या करेंगे, डीसी में कन्वर्ट करेंगे। तो डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हमें किसकी आवश्यकता है, रेक्टिफायर की आवश्यकता है। जब रेक्टिफायर लगाएंगे आउटपुट डीसी मिलेगा और वह डीसी आउटपुट फिर से आपको फिल्टर लगाना पड़ेगा ताकि स्मूथ डीसी मिल जाए, और उस आउटपुट जो ऑब्टेंड होता है आफ्टर फिल्टरिंग तो उसको आप ट्रैक्शन मोटर पे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे ट्रैक्शन मोटर में रोटेशन स्टार्ट होगा और फिर व्हील जो होता है आपका रोटेट करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है ना। The traction motor are coupled to wheel, same जो मोटर होता है वो किसके साथ, और व्हील के साथ कपल्ड रहता है with the help of a gear, gear भी उसके बीच में रहता है थ्रू सुटेबल गियर्स, ठीक है। Thus motion of a wheel is obtained, फिर ऐसा कह सकते हैं कि जो व्हील में मोशन होता है वह ऑब्टेन्ड हो जाता है और वह मतलब कह लीजिए कि ट्रेन जो है आपका रन करना स्टार्ट कर देता है या दौड़ना स्टार्ट कर देता है, ठीक है ना। चलो होप सो यहाँ तक आपको समझ में आया कि नहीं। उसके आगे की बात हम करें तो इसका ऑपरेशन में हमने क्या बोला है वो भी देख लीजिए। The operation of a diesel engine, the operation of a diesel engine and alternator is controlled by separate control system. अभी जब मान लो अल्टरनेटर है या फिर उसका जो भी ऑपरेटर, तो उसको कंट्रोल करने की आवश्यकता भी है, अल्टरनेटर को भी कंट्रोलिंग चाहिए आपका, ठीक है, डीजल इंजन को भी कंट्रोलिंग चाहिए, तो उसे कंट्रोल करने, करने के लिए हम लोग सेपरेट कंट्रोल सिस्टम बना करके रखते हैं, जो कि आपने इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल पढ़ा होगा, ऊपर मैंने बताया होगा अगर आप याद करें तो। Diesel is stored in the fuel tank, same fuel tank में डीजल को स्टोर कर दिया जाता है at the bottom of a diesel engine. कहाँ पे? तो डीजल इंजन के बॉटम में। ऑलरेडी मैंने ये सब डिस्कस कर दिया है, एक छोटे से ब्रीफ में मैंने आपको समराइज करने का कोशिश किया हूँ यहाँ पे। The DC series motor has high starting torque, कौन सा मोटर यूज करते हैं? तो डीसी सीरीज मोटर, और उसका स्टार्टिंग टॉर्क क्या होता है? तो हाई होता है, ठीक है। Torque which is needed for the traction work, जो कि हमें ट्रैक्शन वर्क के लिए ज़रूरत है कह लीजिए या आवश्यक है कह लीजिए। There is no mechanical connection between the diesel engine and the wheels. Wheels और जो व्हील्स कह लीजिए और डीजल इंजन जो है उसके बीच में किसी भी प्रकार का कोई भी मैकेनिकल वर्क या मैकेनिकल कनेक्शन नहीं रहता। ये ऑलरेडी आपने देखा है, क्यों? क्योंकि बीच में हमारा मोटर वगैरह इन्वॉल्व होता है। हो गया। तो इस तरह से आपने क्या देखा, ये सभी हमारा इस तरह से डीजल इंजन वर्क करता है, डीजल इंजन आपका किस तरह से ऑपरेट करता है, ये सब आपको खूब सो क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना।
अब देखिए डीजल इंजन के कुछ एडवांटेज भी हैं और डीजल इंजन के कुछ डिसएडवांटेज भी हैं, इसको हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग कुछ अलग टॉपिक के ओर बढ़ेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए क्या-क्या एडवांटेज हो सकता है और क्या-क्या डिसएडवांटेज हो सकता है। देखिए इंजन का कॉस्ट जो होता है या कैपिटल कॉस्ट ओवरऑल बात करें तो कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि ओवरहेड का जो कॉस्ट होता है इलेक्ट्रिक इंजन में वो नहीं लगता है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे यूज नहीं किया जाता ओवरहेड, तो उसका तो एटलीस्ट कॉस्ट बच जाता है। तो इस कारण से हम कह सकते हैं कि उसका कॉस्ट भी, आ, क्या होता है, कम होता, मतलब डीजल इलेक्ट्रिक इंजन का कॉस्ट कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि ओवरहेड इक्विपमेंट कह लीजिए यहाँ पे एब्सेंट रहता है, यूज हम नहीं करते हैं। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ पे हो गया low capital cost due to absence of O H E. इसका कैपिटल कॉस्ट क्या होता है, लो होता है। रीजन क्या है, तो क्योंकि इसमें हम ओ एच ई या ओवरहेड इक्विपमेंट का इस्तेमाल नहीं करते हैं या वह एब्सेंट रहता है। It has high acceleration and retardation. इसका एसिलरेशन और रिटार्डेशन दोनों का दोनों आप क्या कर सकते हैं, हाई होता है। No requirement of a modification in the existing track while converting from non electric to diesel electric traction. अगर आप आईसी इंजन के लिए, आईसी इंजन के लिए जो ट्रैक बनाए हैं सेम ट्रैक का आप डीजल इलेक्ट्रिक इंजन में भी यूज कर सकते हैं। हालांकि देखिए, अ, ट्रैक चेंज करने की भी बात होती है। चेंज, ट्रैक चेंज करने का मतलब ऐसा नहीं है कि एक पटरी पर से दूसरे पटरी पर ले जाना। ट्रैक का भी आप देखे होंगे गेज होता है, ब्रॉड गेज होता है, नैरो गेज होता है, आगे इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो जो स्टीम इंजन होता है या जो डीजल इंजन होता है या डीजल इलेक्ट्रिक इंजन होता है, इसके लिए अलग है। अब इलेक्ट्रिक इंजन जो होगा उसके लिए अलग होगा। तो इसमें हमारे पास जो है पूरे का पूरे कंप्लीट ट्रैक को चेंज करने की आवश्यकता नहीं है, राइट। तो यह भी हमारे लिए एक प्रकार का क्या हो गया, एडवांटेज हो गया। This locomotive and train is a self contained unit, ठीक है, is a self contained unit, therefore there is a no tied to any network. देखो सेल्फ कंटेंड यूनिट के बारे में ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि सेल्फ कंटेंड यूनिट क्या होता है, है ना। तो कहने की बात कही है कि अगर डीजल उसमें आप दे देते हैं तो फिर इसको किसी भी आवश्यकता, किसी भी, अ, एक्सटर्नल सोर्स की आवश्यकता नहीं है। जैसे कि आप कहें कि डायरेक्ट इलेक्ट्रिक ड्राइव जो होता है उसमें आपको अगर कहीं पे ओ एच ई में डिस्टर्बेंस आ गया या फिर मान लीजिए आपको सप्लाई नहीं मिल पा रहा है बाहर से, तो फिर क्या होगा, वह इंजन जहाँ का, अ, है, जहाँ खड़ी रहेगी वहीं का वहीं खड़ी रह पाएगी, वो मतलब आगे नहीं बढ़ पाएगी विदाउट सप्लाई। लेकिन डीजल इंजन में ऐसा ज़रूरत नहीं है। सो सेल्फ कंटेंट यूनिट के बारे में ऑलरेडी मैंने आपको बताया है। जैसे बैटरी ड्राइव भी आपके सेल्फ कंटेंट यूनिट के अंतर्गत ही आता है कि अगर बैटरी है तो आप उसको आगे मतलब ले जा सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है कि एक्सटर्नल सप्लाई उसमें लगाएं, ठीक है। तो ये भी हमारे लिए एक प्रकार का एडवांटेज ही है। उसके बाद overall efficiency of this system is high. Overall efficiency क्या होता है सिस्टम का, हाई होता है। जब आप कंपैरिजन करेंगे अदर से तो मतलब प्रीवियस से, ऐसा समझ लीजिए स्टीम इंजन से या फिर डीजल इंजन से, तो इसका जो इफिशियंसी होता है क्या होता है, ओवरऑल हाई होता है, ठीक, ये हो गया। अगला हम देखते हैं क्या, diesel electric drive can be put into service at any stage. आपको जब मन करेगा तब आप डीजल Electric Engine को सर्विस में पुट कर सकते हैं, मतलब जब मन करे आप इसको ऑपरेट करा सकते हैं, जब मन करे इसको स्टॉप कर लीजिए, इससे कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं है कि स्टीम इंजन के जैसा आप मान लीजिए कि उसको पाँच घंटा स्टार्ट करने में लगेगा, अब बंद भी हो गया तब भी आप इसको ऑपरेट करा सकते हैं। इसका स्टार्टिंग टाइम भी क्या होता है, लेस होता है, कम होता है, ठीक है। Initial cost is less compare to electric traction. इसका जो शुरुआती का खर्च, मतलब इंजन बनाने का खर्च जो है वह भी Electric Engine के कंपैरिजन में क्या होता है, कम होता है, ठीक है। स्टार्टिंग टाइम भी इसका कम ही होता है, ऐसा नहीं है कि बहुत अधिक होगा डीजल इलेक्ट्रिक का, ठीक। चलिए तो अब आगे हम लोग बात कर लेते हैं डिसएडवांटेज का। नोट कर लीजिएगा, ये सब आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये आपके एग्जाम में पूछे नहीं जाएँगे, सो इस चीज़ को आप दिमाग में बना के रखिएगा, ठीक है ना। डिसएडवांटेज में क्या है, देखिए diesel engine can not be overloaded. अगर हम बात करें कि डीजल इंजन को ओवरलोड कर दें, उसके क्षमता से अधिक हम उस पर लोड बढ़ा दें, तो फिर वह ओवरलोड नहीं किया जा सकता, ठीक है, बर्दाश्त से बाहर हो जाएगा, ठीक। अगला है आपका running cost and maintenance cost is high. इसका जो रनिंग कॉस्ट है और मेंटेनेंस कॉस्ट की बात करें तो वह भी क्या होता है, हाई होता है, because इसमें आप डीजल की ज़रूरत होती है, तो रनिंग कॉस्ट में आप जानते हैं कि डीजल वगैरह या फ्यूल का कॉस्ट जो होता है वह रनिंग कॉस्ट में ही आता है। बाकी अलावे आपका रोटेशनल, रोटेशनरी पार्ट कह लीजिए कि आप अल्टरनेटर यूज़ कर रहे हैं, एक नहीं कई एक दो अल्टरनेटर, तीन alternator, along with that blower वगैरह यूज़ कर रहे हैं, एयर ब्लोअर जो है एयर कंप्रेसर यूज़ कर रहे हैं, तो इन सब की वजह से आप कह सकते हैं कि इसका जो मेंटेनेंस कॉस्ट होता है वह क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, सही है ना। हम्म। उसके बाद आप कह सकते हैं life of a diesel engine is comparatively shorter. Compare कीजिएगा Electric Engine और डीजल इंजन से कि दोनों का लाइफ जो होता है तो बहुत जल्द जो डीजल इंजन Electric Engine होता है सॉरी, उसका लाइफ क्या होता है, कम होता है comparison to diesel electric engine, ठीक है ना। गुड, चलो अगला देख लेते हैं हम। Separate cooling arrangement is necessary for diesel engine. Separate cooling engine कहने का मतलब आप लीजिए कि अलग से आप रेडिएटर लगा रहे हैं, अलग से आपको एयर ब्लोअर लगाने की ज़रूरत है ताकि कंटिन्यूसली एयर को जो है आप क्या कर सको, उसके ऊपर अप्लाई कर सको, ताकि टेम्परेचर जो है अधिक नहीं हो सके। समझ रहे हैं बात को? तो ये सब का रिक्वायरमेंट होता है और ये सब ज़रूरी है, ठीक है ना। तो वही चीज़ हम आपको बता रहे हैं। तो इसका भी जो होता है अलग से आपको कूलिंग अरेंजमेंट करने की आवश्यकता होती है। अगला बात करते हैं, in this type of traction system the regenerative braking is not possible. Regenerative braking क्या है मैं इसके बारे में आगे बताऊंगा, ये पढ़ना है आपको, ठीक है। तो इस केस में रीजनरेटिव ब्रेकिंग हमारा पॉसिबल नहीं होता है। This is not good for, for, uh, फॉर यहाँ पे आवर कर लीजिएगा। This is not good for our economy, हमारे इकोनॉमी के लिए यह अच्छा नहीं होता है, क्योंकि आपको भी पता है कि जो डीजल है हमारे देश में नहीं बनता है, हम बाहर से इसको इंपोर्ट करते हैं, मतलब बाहर से हम इस डीजल को मंगाते हैं, ठीक है ना। तो जब मंगाते हैं तो उसको पैसा भी पे करना पड़ता है। इस तरह से आप ये सोच सकते हैं कि डीजल का कॉस्ट भी हमारा क्या होता है, अब धीरे धीरे आप देख ही रहे हैं कि डीजल का कॉस्ट दिनों दिन बढ़ते चले जा रहा है, ठीक है। तो वह भी हमारे इकोनॉमी के लिए ठीक नहीं है, क्लियर है ना। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि कुछ कुछ डिसएडवांटेज, कुछ कुछ डिसएडवांटेज और एडवांटेज दोनों हैं डीजल इलेक्ट्रिक इंजन के। इसको भी अब थोड़ा मॉडिफाई किया गया और इसको दूर करने का कोशिश किया गया, जो कि हमारा इलेक्ट्रिक इंजन ड्राइव में होता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक इंजन ड्राइव के बारे में हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, तो आज हम लोग इतना ही रखेंगे, और अगर किसी भी प्रकार का कोई क्वेरीज हो या कोई डाउट हो तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपका जो भी डाउट है या जो भी प्रश्न है उसके उपरोक्त मतलब उपर्युक्त कह सकते हैं या प्रॉपर आंसर उसका दिया जाए, ठीक है ना। और कोई भी फीडबैक हो तो कमेंट करना मत भूलिएगा, ठीक है। चलिए, धन्यवाद।